Part B, verbal ability. Verbal ability is synonymous with word power. मतलब जो वर्ड ability होती है, जो verbal ability है, उसका जो सिनोनिम है, मतलब जो सेम सेंस का जो वर्ड होता है उसके लिए हम कह सकते हैं Word power. मतलब कि verbal ability जो कि competitive exams में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, तो Word power, आ, कोई भी स्टूडेंट्स हो उसकी Word power बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होनी चाहिए। अ स्टूडेंट्स कॉम्प्रिहेंशन स्किल, मतलब एक स्टूडेंट की कॉम्प्रिहेंशन होता है, कॉम्प्रिहेंशन में होता है समझना, तो समझदारी की जो स्किल होती है, उसकी जो योग्यता है, राइटिंग स्किल लिखने की जो योग्यता है, एंड कम्युनिकेशन स्किल और उसकी जो बातचीत करने की जो योग्यता है, depend on his verbal ability. ये सभी योग्यताएँ उसके verbal ability मतलब कि Word power पर, Word power पर डिपेंड करती हैं। In written examinations the verbal ability of an examinee, और लिखित एग्जामिनेशंस में, परीक्षाओं में जो verbal ability होती है किसी भी एग्जामिनी की, एग्जामिनी होता है जो परीक्षार्थी होते हैं, is tested by way of his comprehension skill, और वो इस प्रकार से टेस्ट की जाती है उसकी कॉम्प्रिहेंशन स्किल को देख करके। कॉम्प्रिहेंशन मतलब कि कितनी उसे अंडरस्टैंडिंग है, चाहे उसे क्लोज पैसेज दिए जाएँ या फिर कोई पैसेज दिया जाए उसे, अनसीन पैसेज दिए जाएँ करने के लिए, या फिर आ, कोई फिल इन द, जैसे कि फिल इन द ब्लैंक्स होते हैं जो भरने के लिए होते हैं उसके लिए, तो वो किसी भी प्रकार का कोई भी टेस्ट हो सकता है जिसमें Word power दी जाती है। This section of the book provides students with a large number of words. तो ये जो बुक का जो सेक्शन है, इस सेक्शन में इन्होंने बहुत सारे शब्दों के बारे में बताया है और साथ साथ एक्सप्रेशंस के बारे में भी। It would be presumptuous to claim that the words and expression included in the book are dif-, uh, sufficient. और ऐसा कहा जा सकता है या कह सकते हैं, दावा करते हैं ये लोग इसका, कि इस बुक में जो इतने वर्ड्स दिए गए हैं, जो वर्ड्स दिए गए हैं वो सफिशिएंट है, मतलब पर्याप्त हैं। However, we have taken every care to avoid superfluity. और उन्होंने यहाँ किसी भी प्रकार की सुपरफ्लुइटी मतलब कि uh, किसी uh, जैसे दिखावे से बचने की मतलब पूरी कोशिश की है कि कोई भी किसी वर्ड के दोबारा से मतलब रिपीट ना हो, उसको दिखाया ना जाए। And there is no tendency on our part of include a word just because nobody has ever heard of it. कुछ लोग ये शिकायत करते हैं कि मतलब इस बुक में वो शब्द दे रखे हैं जो हमने कभी सुने नहीं है, हमने कभी पढ़े नहीं हैं, तो ये बुक में मतलब ऐसे शब्दों का दे रखा है जिनका कोई वैल्यू नहीं है। तो ये यहाँ पर साफ साफ कह रहे हैं कि एक्चुअली इसका जो मतलब है वो ये है कि हम इसके थ्रू आपको ये बताना चाहते हैं कि इसमें जो भी वर्ड्स दिए गए हैं आ, वो हम जानबूझ के ऐसा नहीं किया है कि मतलब कि आपने नहीं सुने हो, मतलब इनका मतलब है केवल वो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इन्होंने दिए हैं।
Only such words and their figurative expressions are uh, as are currently in vogue have been dealt within the ensuing chapters. तो इन्होंने यहाँ पर जो चैप्टर्स दिए गए हैं उन चैप्टर्स में केवल जो फिगरेटिव एक्सप्रेशंस हैं इस आजकल की बोलचाल की भाषा में और जो वर्ड्स यूज किए जाते हैं उनको ही इन्होंने यहाँ पर दिया है to help students meet with the challenge confidently in this sphere. और आज के इस एरिया में, आज के इस क्षेत्र में इस चैलेंज से मीट करने के लिए, मिलने के लिए स्टूडेंट्स की बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो आइए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं।